नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं खबर पीटीआई अध्यापकों के लिए। कर्मी अनशन का एक सौ तिरासीवां दिन, तारीख हुई 15 दिसंबर। पीटीआई अध्यापकों को ज्वाइनिंग का है इंतजार। तो दोस्तों, पीटीआई शिक्षकों को शिक्षा विभाग में समायोजित करने की ट्रिपल एसए के पद पर चयनित करने की प्रक्रिया चालू है, लेकिन अभी तक पीटीआई अध्यापकों को ज्वाइनिंग नहीं हुई है, स्कूल नहीं मिले हैं। क्या है पूरी इंफॉर्मेशन? पूरी इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखना। चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, ताकि इन पीटीआई शिक्षकों को मिल सके जल्दी ज्वाइनिंग, मिल सके जल्दी स्कूल और कर सकें अपना गुजर बसर बिल्कुल सही तरीके से। तो साथियों, बर्खास्त शारीरिक शिक्षकों ने अपना कार्मिक अनशन आज एक सौ तिरासीवें दिन भी स्थानीय चितवन वाटिका में जारी रखा। धरने की अध्यक्षता कर रही संघर्ष समिति की जिला उप प्रधान कृष्णा सोनी ने बताया कि हालांकि विभाग द्वारा पीटीआई अध्यापकों को समायोजित करने की प्रक्रिया शुरू की जा चुकी है, जिसके तहत सभी पीटीआई अध्यापकों को जिले आवंटित किए जाने के पश्चात विद्यालय चयन हेतु पोर्टल खोल दिया गया है, यानी डिस्ट्रिक्ट अलॉट हो चुके हैं और अभी स्कूलों के चॉइस के लिए भी पोर्टल खोल दिया गया है। इसकी अंतिम तिथि को बढ़ाकर 14 दिसंबर कर दिया गया। सभी पीटीआई अध्यापक सोमवार देर रात तक पोर्टल पर अपनी पसंद के अनुसार विद्यालयों का चयन कर सकें। हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति के पूर्व जिला प्रधान कमल सिंह ने कहा कि जब तक प्रत्येक पीटीआई अध्यापक विद्यालयों में जाकर ज्वाइन नहीं कर लेते तब तक उनका अनशन निरंतर जारी रहेगा। तो साथियों, यदि यहां तक आपको चैनल द्वारा दी गई अपडेट अच्छी लग रही है, क्योंकि हम पिछले छह महीने से अधिक समय से पल पल की शिक्षा जगत से जुड़ी पीटीआई शिक्षकों से जुड़ी अपडेट दे रहे हैं, यदि आपको अच्छी लग रही है तो कमेंट करके भी बताना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना और साथियों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना ताकि ये पीटीआई शिक्षकों की ज्वाइनिंग का निकाल के हल। तो साथियों, उन्होंने उम्मीद जताई कि आगामी दो से तीन दिन में ज्वाइनिंग प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। संघर्ष समिति के राज्य कार्यकारिणी सदस्य हुनेश कुमार ने कहा कि जिन अध्यापकों को गृह जिले से बाहर के जिले आवंटित हैं उन्हें हताश होने की आवश्यकता नहीं है। फिलहाल वे आवंटित हुए जिलों में ज्वाइन कर लें। जल्द ही उच्च अधिकारियों से बातचीत कर सभी साथियों को गृह जिलों में लाने का हर संभव प्रयास रहेगा। तो साथियों, ये आज की नारनौल जिले से पीटीआई शिक्षकों की अपडेट थी। इसी प्रकार की अपडेट जानने के लिए चैनल पर हमेशा बने रहें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आप लोगों की आवाज़ और अधिक बुलंद हो और अधिक असरदार हो और आपकी ज्वाइनिंग का निकल सके जल्दी से जल्दी हल और आप जा सको अपने स्कूलों में बहुत जल्द और आपको मिले जल्दी अच्छी पगार और आप रहें खुशहाल। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद साथियों, नमस्कार, वंदे मातरम।